वेलकम एवरीवन, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, इस मूवी से पहले मैंने peter pan मूवी को एक्सप्लेन किया था, जिसे कि आप अगर इस मूवी से पहले देखेंगे तो आपको इस कहानी का बेस अच्छी तरीके से पता चल जाएगा। गाइस, वैसे तो ये मूवी peter pan मूवी से पहले आई थी, लेकिन peter pan मूवी से रिलेटेड बहुत सारी स्टोरीज है, इसी कारण उसी स्टोरी से इंस्पायर होकर ये मूवी पहले आई थी और peter pan की मेन स्टोरी काफी टाइम बाद रिलीज हुई थी। इसी कारण मैंने इस मूवी को सेकंड नंबर पे रखा है। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आज आपको फिर से नेवरलैंड ले चलती हूँ, जहाँ पे हमें पता चलेगा कि hook मरा नहीं था बल्कि वो जिंदा हो चुका था और पीटर ने भी हमेशा हमेशा के लिए नेवरलैंड छोड़ दिया था। जहाँ पे मूवी की स्टार्टिंग में हम लोग एक थिएटर एक्ट देखते हैं, जहाँ पे दो छोटे छोटे बच्चे थे, जिसमें से एक बच्ची विंडी का रोल अदा कर रही थी, वहीं दूसरा बच्चा पीटर था। यहाँ पे एक फैमिली इसी शो को देख रही थी, लेकिन यहाँ पे जो फैमिली हमें दिखाई जाती है इसमें एक था पीटर, जो कि काफी ज्यादा बिजी था और अपने ऑफिस के फोन कॉल्स अटेंड कर रहा था। तभी यहाँ पे उसका बेटा जिसका नाम जैक था वो बोलता है कि आपको मेरा मैच भी अटेंड करना है, जिसके बाद में हम जैक का मैच देखते हैं। शायद उसके फादर पीटर उसका मैच देखने जरूर आएंगे, लेकिन दूसरी तरफ पीटर अपने ऑफिस के कामों में बहुत ही ज्यादा बिजी था, इसी कारण वो जैक का मैच देखने के लिए नहीं आता है। जहाँ मैच के फाइनल के अंदर जैक हार जाता है और पीटर जब तक पहुंचता तब तक मैच पूरी तरीके से खत्म हो चुका था। इन सभी लोगों को लंदन में अपने पुराने घर के लिए निकलना था, लेकिन पीटर एक ऐसी पर्सनैलिटी का था जो कि मरने से बहुत ज्यादा डरता था। यहाँ पे पीटर की वाइफ मोयरा उसे बोलती है कि तुम्हें एक बार जैक से बात करनी चाहिए थी, वो तुम्हारा कब से इंतजार कर रहा था। लेकिन जैक यहाँ पे बच्चों वाली हरकतें कर रहा था, इसी कारण पीटर उसे डांट देता है। अभी सभी लोग लंदन पहुंच चुके थे, जहाँ पे पीटर कहता है कि हमें बिल्कुल अच्छे से सभी से मिलना है क्योंकि लंदन में सभी लोग बिल्कुल अच्छे से बात करते हैं। लेकिन जैसे ही ये लोग आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो ये लोग खुशी के मारे जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं। अब यहीं पे एंट्री होती है ग्रैंडमा विंडी की। गाइस, ये वही विंडी है जो कि हमें इससे पहले वाली मूवी में दिखाई गई है और अब ये काफी ज्यादा बड़ी हो चुकी है, लेकिन पीटर और विंडी की एज में बहुत गैप है। यहाँ विंडी पीटर के बच्चों से मिलती है, जो कि कहती है कि तुम्हारे बच्चे बहुत ही सुंदर हैं और बहुत बड़े भी हो चुके हैं। पीटर को अपने ऑफिस से इतने ज्यादा कॉल आते हैं कि वो अपने बच्चों को टाइम ही नहीं दे पा रहा था। वहीं बच्चे इतना ज्यादा शोर करते हैं कि पीटर उन्हें डांट के उस रूम से बाहर भगा देता है। यहाँ मोयरा पीटर को कहती है कि तुम्हारे बच्चे अभी बहुत छोटे हैं, कुछ टाइम बाद में अगर ये बड़े हो गए तो ये तुम्हें कभी भी खेलने के लिए नहीं बोलेंगे, तब तुम किन के साथ खेलोगे? काम अपनी जगह है लेकिन बच्चे अपनी जगह है। इसी कारण मोयरा गुस्से में आके पीटर का फोन भी फेंक देती है। यहाँ विंडी पीटर के बच्चों को स्टोरी सुना रही थी। वो बताती है कि आज से कई सालों पहले हमने इसी खिड़की के बाहर बैठ के बहुत सारी स्टोरीज लिखी थी। तो यहाँ पे पीटर की बेटी जिसका नाम मैगी था वो कहती है कि स्टोरीज वाली विंडी आप ही हो क्या? तो विंडी यहाँ पे बताती है कि ये स्टोरी आज से अस्सी साल पहले की है और मैं अब बहुत ज्यादा बूढ़ी हो चुकी हूँ। यहाँ पे हमें बताया जाता है कि विंडी peter pan से मिलने के बाद में बहुत सारे अनाथ बच्चों को रखना शुरू कर दिया था।
और इसी के साथ में उसने बच्चों के लिए हॉस्पिटल्स भी खोले थे। इसी कारण विंडी के लिए एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया गया था जहाँ पे विंडी का ऑनर होना था। यहाँ पे पीटर और मोयरा अपने बच्चों को सुला के विंडी के साथ में चले जाते हैं, जहाँ पे स्पीच के लिए पीटर पहले से ही प्रिपेयर होके आया था और वो इवेंट में विंडी के लिए बहुत अच्छे अच्छे वर्ड्स बोलता है। इसी कारण सभी लोग विंडी के लिए खड़े होके तालियां बजाते हैं। वहीं दूसरी तरफ घर पे टॉडल था, जिसे पता चलता है कि जोर जोर से खिड़कियां दरवाजे बज रहे हैं और उसे पता चल चुका था कि hook आ चुका है। जिसके बाद में हम देखते हैं कि जैक और मैगी के कमरे की विंडो भी ओपन हो जाती है और वहाँ पे बहुत जोर जोर से हवाएं आने लगती है। इस चीज का एहसास विंडी को हो चुका था, इसी कारण सभी लोग पार्टी खत्म करके बहुत जल्दी आते हैं। लेकिन जब वो देखते हैं कि घर में हर चीज टूटी फूटी पड़ी है तो वो अपने बच्चों को ढूंढते हैं, जहाँ पे उन्हें लाइजा मिलती है। लाइजा बोलती है कि यहाँ तूफान आया था और बच्चे जोर जोर से चिल्ला रहे थे। टोडल बोलता है कि यहाँ पे hook आया था। पीटर और मोयरा जब बच्चों के रूम में जाते हैं तो उन्हें बच्चे नहीं मिलते हैं और यहाँ पे उन्हें एक लेटर मिलता है जिसपे लिखा था कि पीटर मैं तुम्हारा वेट कर रहा हूँ और नाम नीचे लिखा था जेम्स hook. यहाँ पे पीटर अपनी पुरानी पूरी पूरी पर्सनालिटी भूल चुका था और वो न्यू जनरेशन की तरह ही जीने लगा था। इसी कारण वो पुलिस को बुलाता है और अपने बच्चों की मिसिंग रिपोर्ट लिखवाता है। लेकिन विंडी पीटर को बुला के कहती है कि तुम ये सारी चीजें क्यों कर रहे हो, क्या तुम भूल गए हो कि तुम असल में कौन हो? तो पीटर सोचता है कि विंडी की उम्र बहुत ज्यादा हो चुकी है, इसी कारण वो उल्टी सीधी बातें बोल रही है। तब विंडी पीटर से पूछती है कि तुम्हें तुम्हारी लास्ट मेमोरी कौन सी याद है? तो पीटर सिर्फ यही बताता है कि मैं 11-12 साल का था और आप मुझे हॉस्पिटल में लेके आई थी। तो विंडी पीटर से पूछती है कि इससे पहले कि क्या तुम्हें कोई भी मेमोरी याद नहीं है? जिसके बाद में विंडी पीटर को बहुत सारी चीजें बताती है। वो पीटर को बताती है कि कई सालों पहले तुम मुझसे बहुत प्यार किया करते थे, मैंने उस टाइम तक तुम्हारा वेट किया था जिस दिन मेरी शादी थी, लेकिन तुम तब तक भी नहीं आए। जब मेरी पोती हो चुकी थी जिसका नाम मोयरा था, तब तुम मुझसे मिलने के लिए आए, लेकिन तब तक मैं बहुत बूढ़ी हो चुकी थी और उसके बाद तुम नेवरलैंड कभी नहीं गए। नेवरलैंड में hook रहता है जो कि तुमसे बदला लेना चाहता है, इसी कारण वो तुम्हारे बच्चों को ले गया। पीटर को अभी भी इन बातों पे बिल्कुल बिलीव नहीं था, इसी कारण वो अपने बच्चों के रूम के अंदर जाता है जहाँ पे वो खुली खिड़की में खड़ा था। लेकिन तभी यहाँ पे पहुंच जाती है टिंकर बेल, जो कि एक परी थी। peter pan को इस छोटी सी परी के ऊपर बिलीव नहीं होता है, लेकिन तब टिंक पीटर को बहुत सारी चीजें बताने की कोशिश करती है, लेकिन तब भी पीटर बिलीव नहीं करता है। इसी कारण टिंक पीटर को नीचे गिरा देती है और उसे बेहोश करके अपने साथ में नेवरलैंड ले जाती है। यहाँ पीटर की आंखें सीधी खुलती है hook के शिप पे, जहाँ पे सभी लोग उसे एक बिल्कुल ही अलग क्रीचर मान रहे थे, क्योंकि पीटर ने तो अच्छा खासा सूट बूट और शूज पहन रखे थे। टिंकर बेल पीटर को कहती है कि अगर तुम यहाँ पे सबसे वियर्ड नहीं दिखना चाहते हो तो जैसा मैं कहती हूँ वैसा ही करो। अब टिंक यहाँ पे पीटर को टेढ़ा मेढ़ा बना देती है और पूरा उसका मुंह टेढ़ा करवा के बोलती है कि तुम टेढ़े टेढ़े चलो। यहाँ पे हम देखते हैं कि सभी जगह hook की वाहवाही हो रही थी और सभी लोग hook को बहुत बड़ा पायरेट मानते थे और अब यहाँ पे सभी लोग hook का वेट कर रहे थे।
जहाँ पे hook आके खुद की बहुत ज्यादा बड़ाई करने लगता है और बताता है कि कैसे सबसे पहले पीटर ने मेरा हाथ काटा और उसके बाद मुझे मगरमच्छ को खिला दिया था, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने मगरमच्छ को मार डाला, उसके पेट में भूसा भरा और आज उसी के मुंह में घड़ी लगा के उसे यहीं लटका रखा है। जिसके बाद में सभी लोग hook का नाम लेके और जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं। तब hook कहता है कि अब मुझे पीटर से बदला लेना है, इसी कारण मैं उसके दोनों बच्चों को उठा के ले आया। ये चीज जैसे ही पीटर देखता है तो निकल के सामने आ जाता है और hook को कहता है कि ये दोनों बच्चे मेरे हैं। hook जब पीटर को देखता है तो उसे बिलीव ही नहीं होता कि ये असल का पीटर है या नहीं है, तो वो पीटर को छोड़ देता है और यही कहता है कि चलो ठीक है, अगर तुमने उड़ के अपने बच्चों को केवल हाथ भी लगा लिया तो मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे बच्चों को छोड़ दूंगा। पीटर को ये चीजें अभी भी मनगढ़ंत ही लग रही थी, इसी कारण वो चढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो रस्सियों से ऊपर नहीं चढ़ पाता और अपने बच्चों को टच नहीं कर पाता। यहीं दूसरी तरफ जैक और मैगी पीटर को कहते हैं कि पापा बस हमें बचा लीजिए। तब hook पीटर पे जोर जोर से हंसने लगता है कि ये कहाँ से पीटर हुआ। तब यहाँ पे hook के साथ में काम करने वाला एक आदमी पीटर की बॉडी पे लगे निशान दिखाता है और बोलता है कि ये आपके ही तलवार का निशान है और ये असली पीटर है। तब यहाँ पे टिंक hook को कहती है कि ऐसे इंसान को मारने का क्या मतलब जो कि तुमसे लड़ भी ना पाए, मुझे बस थोड़े दिन दो ताकि मैं पीटर को वापस से पीटर बना पाऊँ। ये बात hook मान जाता है। जिसके बाद में टिंक और hook के बीच में आर्ग्यूमेंट से इन दोनों के बीच में तीन दिन निकल के आते हैं कि तीन दिन के बाद में वो पीटर से लड़ाई करेगा और तभी वो उसे मार डालेगा। लेकिन इन बातों के चक्कर में पीटर उस शिप से नीचे गिर जाता है जिसके हाथ भी बंधे हुए थे। लेकिन तभी यहाँ पे बहुत सारी जलपरियां यानी कि मरमेड्स आ जाती हैं। वो सभी पीटर को जानती थी, इसी कारण वो पीटर की बाहर निकलने में हेल्प करती है। और जब पीटर बाहर आता है तो उसे बहुत अलग अलग तरह की चीजें दिखती है, क्योंकि नेवरलैंड बहुत ही ब्यूटीफुल और अलग तरह की जगह थी। लेकिन पीटर उनमें से एक भी जगह को नहीं जानता था। जब यहाँ पे टिंक को पता चलता है कि पीटर अभी भी जिंदा है तो वो यहाँ पे रह रहे सारे बच्चों को जगा देती है, लेकिन उनमें से कोई भी बच्चा पीटर को देख के पीटर नहीं मानता है और कहता है कि तुम तो मोटे भद्दे आलसी आदमी हो, तुम हमारे पीटर नहीं हो सकते। तभी यहाँ पे एक लड़का आता है जिसका नाम रूफियो था और अब सारे बच्चे रूफियो के अंडर ही रहा करते थे। रूफियो और बाकी के सारे बच्चे मिलके पीटर के पीछे पीछे बहुत भागते हैं और पीटर को बहुत परेशान करते हैं। तब यहाँ पे टिंक सारे बच्चों और साथ ही में रूफियो को भी समझाती है कि ये हमारा ही पीटर है और ये अभी बहुत ज्यादा मुसीबत में है, इसके बच्चे hook के पास में है, अगर तीन दिन में हमने उन बच्चों को नहीं छुड़ाया तो hook उन बच्चों को मार डालेगा। तभी इनमें से एक बच्चा पीटर के पास बैठता है और उसके चेहरे को अच्छे से देखता है। तब वो कहता है कि ये हमारा ही पीटर है। और अब यहाँ पे पीटर बाकी बच्चों को कहता है कि तुम लोग मेरी हेल्प करो, नहीं तो वो hook मेरे बच्चों को मार देगा। यहाँ दूसरी तरफ hook को लगता है कि वो टिंक की बातों में आ गया। जब पीटर उसके हाथों में था उसे तभी उसे मार देना चाहिए था। टिंक की बातों में आके पीटर को उसे छोड़ना नहीं चाहिए था। इस बात से वो बहुत ज्यादा पैनिक हो जाता है। तभी यहाँ पे hook का आदमी hook को बिल्कुल शांत करता है और कहता है कि सारी चीजें बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, आप कुछ अच्छा सोचिए। और तभी यहाँ पे ये दोनों मिलके पीटर को हराने का फिर से प्लान बनाते हैं, जहाँ पे अब ये दोनों सोचते हैं जैक और मैगी को पीटर से हेट करवा दें और वो hook को पसंद करने लग जाएं, जिससे कि पीटर को बहुत बुरा लगेगा और वो यहाँ से चला जाएगा। ये आइडिया hook को बहुत पसंद आता है।
वहीं दूसरी तरफ अब पीटर की ट्रेनिंग शुरू हो चुकी थी। सारे के सारे बच्चे मिलके पीटर से बहुत एक्सरसाइज करवाते हैं और इसी के साथ टाइम टू टाइम उसके साथ में तलवारबाजी भी करते हैं। पीटर को उड़ने के लिए बोला जाता है लेकिन फिर भी पीटर नहीं उड़ पाता है। वहीं दूसरी तरफ hook अब जैक और मैगी को ले आता है और उन्हें इन्फ्लुएंस करता है कि पेरेंट्स अच्छे नहीं होते हैं, लेकिन मैगी hook की बातों में नहीं आती है। लेकिन दूसरी तरफ जैक को अभी भी उस बात का बुरा लग रखा था कि उसके फादर उसके मैच को देखने नहीं आए थे। यही बात hook जैक को कह के उसे इन्फ्लुएंस कर चुका था। मैगी जाते जाते जैक को बोलती है कि तुम hook की बातों में मत आओ, ये तुम्हें गलत चीजें सिखा रहा है। दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होता है पीटर और बाकी बच्चों पे। पीटर ने इतनी ज्यादा मेहनत कर ली थी कि अब उसे खाने में कुछ अच्छा चाहिए था, लेकिन सारे बच्चे खाली प्लेटों में से ही खाना खाने लगते हैं। तब पीटर कहता है कि यहाँ पे तो कुछ भी नहीं रखा है। तब टिंक और बाकी के बच्चे बोलते हैं जब तक तुम खुद को पीटर नहीं मानोगे तो तुम ये सारी चीजें कभी नहीं कर पाओगे। तुम्हें बस सोचना है अच्छी अच्छी चीजें और जो तुम सोचोगे वो तुम्हारे सामने ही होगा। पीटर सारे बच्चों को पागल समझने लगता है कि ये बच्चे क्या बोल रहे हैं। तभी यहाँ पे रूफियो खड़ा हो जाता है और पीटर को उल्टा सीधा बोलने लगता है कि तुम तो ना समझ हो, तुम्हें कुछ भी नहीं आता। तो बाकी बच्चे पीटर को प्रवोक करते हैं और पीटर को बोलते हैं कि तुम किसी से कम थोड़ी ना हो, तुम भी उसे रिटर्न में जवाब दो। जिसके बाद में पीटर और रूफियो के बीच में बहुत झगड़ा हो जाता है। वो दोनों एक दूसरे को बहुत बुरा भला बोलते हैं। पीटर बच्चों के बीच में रह के बच्चों जैसा बन चुका था और आखिर में वो अपने हाथ में स्पून लेता है और इमेजिन करता है कि उसमें रखी क्रीम जाके सीधा रूफियो के चेहरे पे लगे और हूबहू यही होता है। रूफियो के चेहरे पे क्रीम आ जाती है, जिसके बाद में पीटर के सामने पूरी टेबल अच्छे अच्छे खाने से भर जाती है और अभी सभी लोग मिलके बहुत अच्छा खाना खाते हैं। इसके बाद में ये सब लोग एक दूसरे के ऊपर खूब खाना फेंकते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। यहाँ जैक को अब hook पसंद आने लग गया था। वहीं मैगी सभी लोगों को बहुत ब्यूटीफुल सी पोएट सुनाती है। दूसरी तरफ नेवरलैंड में पीटर के साथ में सभी बच्चे सो चुके थे। hook अपने साथ में जैक को एक ऐसे म्यूजियम में लेके आता है जहाँ पे सारी घड़ियां टूटी हुई थी, क्योंकि hook को घड़ियां बिल्कुल पसंद नहीं थी। लेकिन तभी यहाँ पे hook को एक घड़ी की आवाज आने लगती है। इसी कारण वो फिर से सारी घड़ियां तोड़ने लग जाता है, जो कि एक घड़ी जैक के हाथ में थी, वो घड़ी उसके फादर यानी कि पीटर ने दी थी। लेकिन hook ने जैक को इतना इन्फ्लुएंस कर दिया कि जैक ने अपने ही फादर की घड़ी को तोड़ दी। अब सभी लोग यहाँ पे गेम खेलने लगते हैं, जिसके अंदर जैक जीत जाता है और सभी लोग खुशियाँ मनाने लगते हैं। जिसके बाद में hook जैक को अपना बेटा कहने लगता है और वो जैक से प्रॉमिस करता है कि मैं आज के बाद तुम्हारा कोई भी मैच मिस नहीं करूंगा और हम सब लोग साथ साथ रहेंगे। यहाँ पीटर अभी भी उड़ना सीख ही रहा था, लेकिन वो नहीं उड़ पाता है। तब उसे पानी के अंदर खुद के बचपन की शक्ल दिखती है और तभी पेड़ के पीछे उसे अपना पुराना घर भी मिल जाता है। तो वो वहाँ पे टिंग से पूछता है कि आखिर यहाँ पे क्या हुआ था। तो टिंग बताती है कि पीटर तुम्हारे जाने के बाद में hook ने इस पूरी जगह को जला दिया था और देखते ही देखते पीटर को विंडी का सबसे पहले किस याद आता है, जो कि एक छोटा सा कैप था। और उसके बाद में पीटर को हर चीज याद आने लगती है कि विंडी यहाँ पे रहा करती थी और मैं इस दूसरी जगह पे रहा करता था। मैं जब छोटा था तो बड़ा कभी होना ही नहीं चाहता था, इसलिए अपने पेरेंट्स से दूर हो गया और इसी के बाद में टिंक उसे उठा के नेवरलैंड ले आई, लेकिन कभी भी उसे कोई खुली विंडो नहीं मिली, जिसके बाद में पहली बार वो विंडी के घर पे पहुंचा। गाइस ये वही पहली स्टोरी है जहाँ पे विंडी से पीटर पहली बार आके मिला था, लेकिन देखते ही देखते जब भी पीटर विंडी से मिलने आता तो विंडी की उम्र बढ़ती जाती, लेकिन पीटर की उम्र नहीं बढ़ती। एक बार विंडी पीटर की ग्रैंड डॉटर जिसका नाम मोयरा था उसे देखता है और उसके बाद में यहीं रुक जाता है। इन सारी बातों को बताने के बाद में अब टिंग भी बड़ी हो चुकी थी, यानी कि अब वो छोटी सी नहीं बल्कि एक नॉर्मल इंसानों जैसी लग रही थी। पीटर खुद के ख्यालों में सोचता है कि उसका सबसे अच्छा ख्याल यही था कि उसे हमेशा से ही फादर बनना था और जब जैक उसकी दुनिया में आया तो वो सबसे खुशी वाला दिन था। ये ख्याल आने के बाद में पीटर अब हवाओं में था, यानी कि पीटर को अब पुरानी हर चीज याद आ चुकी थी और वो हर जगह उड़ने लग जाता है। जिसके बाद में सभी बच्चे कहते हैं कि पीटर लौट आया। रूफियो भी पीटर के सामने आके उसे उसकी तलवार लौटा देता है और अब पीटर इन्हीं सारे बच्चों का हिस्सा बन चुका था। हम देखते हैं कि टिंक भी अब पहले जैसी नहीं रही, टिंक भी अब काफी बड़ी हो चुकी है जो कि अपने प्यार का इजहार करती है पीटर से। लेकिन पीटर तो मोयरा का था, वो बोलता है कि मेरी शादी हो चुकी है और बच्चे भी हैं और मुझे अभी उन्हें ही बचाना है। जिसके बाद में अब यहाँ पे सारे बच्चे hook से लड़ने के लिए तैयारी करने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ hook अब जैक को पूरी तरीके से अपने जैसा बना चुका था, लेकिन अब यहाँ पे पीटर पहुंच चुका था तीन दिन पूरे होने के बाद में अपने बच्चों को लेने के लिए। वो सबसे पहले hook को यही बोलता है कि मेरे बच्चे मुझे लौटा दो तो मैं तुम्हारे किसी भी आदमी को नहीं नुकसान पहुंचाऊंगा। लेकिन hook ये बात नहीं मानता है और देखते ही देखते यहाँ पे बहुत बड़ी लड़ाइयाँ शुरू हो जाती है। यहाँ पे सारे छोटे छोटे बच्चे इन पायरेट्स के ऊपर बहुत भारी पड़ते हैं। एक बार तो मैगी को भी किसी ने पकड़ लिया था, तभी यहाँ पे पीटर उड़ के आता है और अपनी बेटी को बचा लेता है। रूफियो hook से तलवारबाजी कर रहा था, लेकिन इसी तलवारबाजी के अंदर hook ने रूफियो को मार डाला। तब यहाँ पे peter pan की गोद में रूफियो अपनी आखिरी सांस ले रहा था और वो बोलता है कि मेरी आखिरी ख्वाहिश बस यही है कि मेरे पास में तुम्हारे जैसे डैड होते। ये बात सुन के जैक भी अब पीटर के पास लौट आता है। आखिरी बार पीटर hook के पास जाता है उसे मारने के लिए, लेकिन उसे नहीं मारता है और कहता है कि हम यहाँ से चले जाएंगे। लेकिन hook फिर भी नहीं मानता और पलट के वार करता है, जिसके बाद में पीटर अब hook को बुरी तरीके से हरा चुका था, जहाँ हमें पता चलता है कि hook तो एक बहुत बूढ़ा आदमी हो चुका है। तभी यहाँ पे जैक और मैगी आके पीटर को रोक लेते हैं और बोलते हैं कि ये एक बिगड़ा हुआ बच्चा है जिसे पेरेंट्स की जरूरत है। पीटर यहाँ hook को छोड़ देता है, लेकिन hook अभी भी अपनी आदतों से बाज नहीं आया था। वो फिर से पीटर के ऊपर अटैक करता है और इस बार पीटर hook को बिल्कुल नहीं छोड़ता है। hook के हाथ में पहना हुआ hook इसी मगरमच्छ की पीठ में लग जाता है, जिसके बाद में ये बड़ा सा मगरमच्छ आके सीधा hook के ऊपर गिरता है और फिर से एक बार hook मगरमच्छ के पेट में चला जाता है, जहाँ पे अब मैगी और जैक पीटर को फिर से मिल चुके थे और अब यहीं पे पीटर के वापस से जाने का टाइम आ चुका था, जहाँ पे सारे बच्चे पीटर को कहते हैं कि क्या तुम हमें भूल जाओगे, तो पीटर कहता है कि तुम्हें बस एक दूसरों का ख्याल रखना है और मैं तुम्हें कभी भी नहीं भूलूंगा। जिसके बाद में पीटर अपनी तलवार यहाँ पे खड़े एक मोटे से बच्चे को दे देता है और अब ये सभी उड़ के वापस से लंदन में पहुंच चुके थे, जहाँ पे इनकी मॉम मोयरा इनका वेट कर रही थी। मोयरा विंडी को कहती है कि मुझे सपनों में कई बार मेरे बच्चे दिखे, लेकिन ये दिन वही था जिस दिन जैक और मैगी लौट आए थे।
इसी के साथ में पीटर भी बिल्कुल बदल चुका था, अब वो बिल्कुल खुश मिजाज आदमी बन चुका था। टिंग पीटर को कहती है कि मैं तुम्हें सोने जगने के बीच में बने वक्त में मिलूंगी और हमेशा तुम्हें याद करती रहूंगी। यहाँ पे पीटर को उसका खोया हुआ फोन भी मिल जाता है, जहाँ पे वो अपने असिस्टेंट ब्रैड को बताता है कि मैं नेवरलैंड जाके आया, लेकिन वो काम की बातें नहीं करता है और कहता है कि मुझे मेरी फैमिली के साथ रहना है। के पास में आता है और उन्हें कहता है कि आज के बाद कभी भी कोई खिड़की बंद नहीं करेगा, बल्कि ये हमेशा खुली ही रहेगी। मोयरा पीटर को देख के बहुत खुश थी। पीटर नेवरलैंड से ऐसे कंचे लेके आया था जो कि गुम हो गए थे और ये टूडल के कंचे थे। टूडल उन कंचों को देख के इतना खुश हो जाता है कि उसमें उड़ने की वापस से पावर्स आ जाती है। यहाँ पीटर विंडी को देख के उससे गले मिलता है और कहता है कि अब तो मेरे बच्चे हो चुके हैं, लेकिन विंडी कहती है कि ये ज्यादा अच्छी बात है कि तुम्हें सब कुछ याद आ चुका है। वहीं दूसरी तरफ टूडल अब सभी लोगों को बोलता है कि मैं हमेशा हमेशा के लिए नेवरलैंड जा रहा हूँ, जहाँ पे कभी भी कोई बड़ा नहीं होता है। और इसी के साथ गाइस ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को peter pan का ये सेकंड पार्ट कैसा लगा है मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।